हेलो दोस्तों तो ये मैं आ गई हूँ घर से बाहर। मैं ये नहीं कहूँगी कि देखिए मैं तैयार होकर आई हूँ घर से बाहर, नहीं, क्योंकि आज बस मैं उठी, ब्रश किया और बस मैं सीधे घर से बाहर आ चुकी हूँ, क्योंकि मुझे करना था बाहर नाश्ता। जब वीकेंड होता है मेरा मन ही नहीं लगता, मेरा मन करता है घर से बाहर ही घूमती रहूँ। तो ये मैं चल रही हूँ और मुझे यहाँ पर आ रही थी कुछ भजन कीर्तन की आवाज़, तो मैं इस जगह पर आ गई अंदर। यहाँ मैंने देखा यहाँ पर कुछ बुक्स हैं, धार्मिक पुस्तकें हैं जो मिल रही हैं, जैसे गीता, रामायण और भी पुस्तकें थीं, शिवाष्टकम, इस तरीके की पुस्तकें थीं। तो यहाँ से और किताबें हों और मैं ना लूँ ऐसा हो नहीं सकता, पढ़ने का मुझे बहुत शौक़ है। तो यहाँ से मैं लेने लगी कुछ बुक्स। तो मैंने सरल गीता, वो तो मुझे लेनी ही थी, वो मैंने तुरंत ले ली। और उसके बाद में देख रही हूँ कि मैं और क्या ले सकती हूँ। और यहाँ पर मुझे मिली थी ये रामलला जो विराजमान हुए अयोध्या में, उनकी कुछ चित्र, तो वो भी मैंने परचेज़ कर लिए, कुछ घर के लिए, कुछ अपने जहाँ मैं रेंट पर रहती हूँ वहाँ के लिए। और यहाँ पर छोटी छोटी गाय थी और जब मैं गाय देखती हूँ तो मेरा मन करता है इनके साथ खेलने का। लोग होते हैं डॉग लवर, भाई मैं तो हूँ काउ लवर, मुझे बहुत ही पसंद है। और ये मैं वीडियो में इतना दिखा नहीं पा रही हूँ कि, लेकिन इसका साइज़ बहुत छोटा था, ये छोटी सी बछिया थी, बहुत छोटी एकदम। मैंने तो इसको बोल दिया कि ये तो ज़ीरो साइज़ है, बहुत छोटी थी। मेरा तो मन ही नहीं कर रहा था इसके पास से जाने का, और जैसे ही मैं इसे सहलाने लगी इसको तो नींद आने लगी। और यहाँ पर पास में ही थी निर्मल जल बहती हुई गंगा जी, तो यहाँ पर आना तो बनता ही था। और यहाँ थोड़ी देर शांति से बैठने के बाद, बैठी तो थी मैं, बट मुझे फिर भूख लगने लगी। और रास्ते में देखिए मेरे को क्या मिला, यहाँ पर हो रही थी शूटिंग और मैं ये देखने के लिए रुकी कि कौन एक्टर एक्ट्रेस यहाँ पर शूट कर रहे हैं, लेकिन वीडियो वगैरह बनाने नहीं दे रहे थे, बट फिर भी मुझे जानना था कि कौन शूट कर रहा है। तो फाइनली मुझे पता चला कि यहाँ पर मल्लिका शेरावत और विजय राज किसी अपनी अपकमिंग फिल्म के लिए शूट कर रहे हैं। तो वीडियो बनाने की परमिशन नहीं थी और पास तो जाने ही नहीं दे रहे थे, तो मैं आ गई। घर पर आकर मैंने बनाई चाय, क्योंकि हो चुकी थी शाम और शाम की चाय मैं बना रही थी। अब पूरे दिन की थकान तो उतारनी थी और भाई चाय से अच्छी थकान कोई नहीं उतार सकता है, ये बात तो मुझे समझ में आ ही गई है। तो ये देखिए चाय बनकर यहाँ पर रेडी है और अब चलिए चाय पीते हैं। बस चाय के साथ लिए कुछ स्नैक्स, और शाम के टाइम ये मेरा फेवरेट काम है, चाय के साथ स्नैक्स लेकर बैठना और सोचना, चिंतन करना ही मेरा फेवरेट काम है।